आज हम आपको खिलाएंगे आलू और सोया की सबसी सबसे इंपोर्टन बात है कि इसके अंदर एक यूजिनॉल होता है विच इस एन इंपोर्टन ओएल विच हेल्प्स तो रेडियूस्ट अगर उनका इस्तमाल करते रहें तो नैचरली उनका जो शुगर लेवल है वो धीरे-धीरे बैलन्स होचाएगा अचली शुरुबात करते है सबसे पहले हम हमारे कढ़ाई में ओलिव ओईल डालेंगे सुनेत्यों ओलिव ओईल यूज करने से और भी लोग क्यालरी फूड बन जाएगा बिलकुल इसमें आगे डालेंगे हम प्यास और डालेंगे धेरसरी गालिक सुनेत्रा गालिक छो था होता है वो कोलेस्टोल को रिडियूस करता है जो की बाग कोलेस्टोल है अगर हम रोज सुबा उठकर एक लोग गालिक विद लिपोण ओट लेंगे तो वो बहुत ही बेनिफिशल होता है हाइपो कोलेस्ट्रेमिया पेशिंस के लिए यह जिनका कोलेस्ट्रोल लेवल हाई है गिनी अब हम इसके अंदर दालेंगे हरी मिर्च मैं या पे लगबग दो हरी मिर्च यूज कर रही हूँ जादा मुझे स्पाइसी नहीं बनानी है यह सब्सी हरी मिर्च के बाद हम इसके अंदर डालेंगे पीनट्स सुनित्रय पीनट्स से इसके अनर्जी वैल्यूस और भी बढ़ जाएंगे बहुत ही जादा बढ़ जाएंगे इल गिव यू इनस्तंट एनर्जी वेनेवर यू थिस सब्सी जिन लोगों को इसे नहीं डालने तो इसको कम मातरा में इस्तमाल करेंगे अभी हमने जो पीनट्स जाले है इसको अच्छी से फ्राइ कर लेना है ताकि जो नटीने से इसका एन्हांस हो कि आए मैं शुष्पन ची को थैंक्स बोलना चाहूंगे जिनो ने हमें एक बहुत ही यूनीक लोग कैलरी एंड हेल्दी रेस्पी पेजिए कि अभी आगे इसके अंदर मैं हरी प्यास डालूंगी हरी प्यास के मैं इसे पत्ती ली है मैंने पूरा अन्यन यहाँ पे इसमाल नहीं किया है सुनितरय इस इस वेरी गुड टेक्नीक जिती भी बेसिकली लीवस होती है हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए अच्छी तरह से वाश करके चोटे-चोटे पीसेज में काटके हम किसी भी वेजेटेबिल में डाल सकते हैं ओमलेट में यूस कर सकते हैं तो इसके बाद हम डालेंगे उबले हुए पटेटोस पटेटोस के साथ ही मैं डालूंगी इसके अंदर जीरा पाउडर तुदा नमक और ब्लाक पेपर पाउडर तो बेसिकली हमें पोटाटो को थोड़ा साथे करना है साथे करना है मसाले भी इसके अंदर अभी परेटोस को इनने कोट कर दिया है इस वक्त हम डालेंगे टोमेटोस तुमाटोस में भी बहुत अच्छा एंटी ओक्सिजन्ट होता है लाइकोपीन जो की कैंसिल जैसी बीमारियों से भी हमें बचाता है यहां पे तमाटर भी अभी हलकी गलने शुरू हो गए है इस पक में इसके अंदर डालोंगी हमारी इसे मेंने काटा नहीं है मैंने बस इसे निकाल के टोड़ा कर लिया है जी और हलका सा इसको हमने रिंस करके ड्राइक कर आए प्रिशनुत्र अगर हम थोड़ा सा गीला डालेंगे तो इस सबजी चिपक जाएगी और इस सबजी काली भी हो जाएगी जल्दी हो जाती है तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि जादा इसे दो के खुले में ना रखे और बेसिकली इसका आयरन गंडेंट निकल जाएगा आप देख रहो कि आपके पैन में अपको लगे का बहुत जादा सबसी है यह आपके लेकिन जाएज जैसे जैसे यह पकनी शुड़ हो चाहेगी और गलनी शुरू हो चाहेगी तो थोड़ा कणने सब्सी रहे हो बैली है बैली अंडिस जाएगे शरी शरी बढ़ा अब आपर शिर्ट में गया है। शरी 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 ने परेवार मिल्गा है। यह अब बन गया है। मसाले भी पूरी तरह से कोट हो चुके हं हमारे स्वय के पत्यों के साथ। इसको हम पांच मिनिट के लिए और पकाएंगे. भीमी आज पर तो सुने तरे इस वेजटेबल को हम किस चीज के साथ का सते हैं आप इसे खाईएगा चपाती के साथ या फिर नान रोटी के साथ कुल्चे भी बड़े अच्छे लगते हैं इस सब्जी के साथ So viewers, जब तक हमारी इस सब्जी रडी हो रही है मैं आपको बता दूँ कि जैसे शुष्मा जी की रेसिपी हमारे किचिन में फीचर हुई है और अगर आप चाते हो कि आपके रेसिपीज भी हम यहाँ पे फीचर करें तो हमें जल्द से जल्द इस पते पे आपकी फेवरिट रेसिपीज लिग भेजिए हमारा पता है केरवल पोस्ट बॉक्स नंबर 11999 आजाद नगर पोस्ट आफिस अंधेरी वेस्ट मुंबई 400-053 हमारा इमेल आईडी है chef at carewalltv.com हमारी वेब साइट है www.carewalltv.com गिनी हमारी सबजी अभी रेडी हो गई है तो आज बंद कर देते है और एक फाइंडर इसके अंदर इंगरिडिन डालेंगे जो है lemon juice So friends, here we are enhancing the nutrition property we are pouring a lemon water basically on the green leafy vegetable thus enhancing the iron exorption गिनी हमारी सबजी अभी तो ready हो गई है आप मुझे वो बोल पास करे हमीसे भी प्लेट कर लेते है इसको में फाइनल अभी गार्निष दोंगी with little bit of tomatoes So गिनी, ये रही हमारी आलो और सोय की सबजी अगर आप चाहते हो कि ये रेसिपी आपके किचुर में भी बने तो इसका एक quick recap देखिए सोया आलो की सबजी बनाने के लिए हमें चाहिए तीन चमच ओलिव ओयल एक कप बारी कटा प्यास चोथाई कप बारी कटा लहसुन एक कप कटी हुई हरी प्यास आधा कप मुँ भली दो हरी मिर्च एक कप उपले हुए आलू दो चमच जीरा पाउडर एक कप बारी कटा टामाटर दो से तीन चमच नीवु का रस आधा चमच काले मिर्च पाउडर स्वादा नुसार नमक और एक बोल सोया के पत्ते सोया आलू की सबसी बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में तीन चमच ऑलिव ओयल कर्म करें फिर इसमें एक कप बारी कटा प्यास और चौथाई कप बारी कटा लहसुन डालकर भूने भूने के साथ साथ ही इसमें दो कटी हरी मिर्च भी डाल दें इसके बाद इसमें आधा कप मूमफली डालकर अच्छे से प्राई करें मूमफले के फ्राई होने पर एक कप हरी प्यास डालकर भूने इसके बाद एक कप उबालकर काटे हुए आलू डाले और दो कचमच जीरा पाउडर स्वाता नुसार नमक और आधा चमच काले मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिला ले इसके बाद एक कप बारी कटे टमाटर डाले टमाटर जब हलके से गल जाएं तब इसमें सोया के पत्ते डाले पत्तों के अच्छे से भून जाने तक इसे पकाएं सबजी के पक जाने पर आच बंद करके इसमें दो से तीन चमच नीबू का रस डाल दे सोया आलू की सबसी तयार है अब इसे एक बोल में निकाल कर बारीक कटे टमाटर से गानिश करके सर्व करे सोया के गुणों से भरपूर ये लो कैलरी सोया आलू स्वाथ में भी लाचवाब है